आज मैं बनाने जा रही हूँ कुकर में सिर्फ़ एक ही विसल में बनकर तैयार हो जाने वाली mushroom मसाले की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, साथ में बहुत ही कम मेहनत और बिना किसी झंझट के ये बनकर तैयार होती है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है ये। और साथ में मैंने बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली सैलेड की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो आप कभी ना कभी रेस्टोरेंट में आप लोगों को साइड डिश के तौर पर ये आपको सैलेड ज़रूर सर्व किया गया होगा। मुझे तो ये सैलेड बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर कल शाम में ही mushroom लाकर रखे थे तो मैंने इस mushroom को ले लिया है और इसे सबसे पहले हम धोकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि जो mushroom होती है ना, mushroom में थोड़ी गंदगी होती है। तो इसे अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है। तो मैंने पानी में डालकर अच्छे से दो से तीन बार इसे अच्छे से ऊपर से रगड़ते हुए मैंने इसे क्लीन कर लिया है। और ये mushroom फ्रेश फ्रेश है, एक दो है जो हमने कल लाया था ना, इसीलिए थोड़ा सा कलर डल हो गया है। नहीं तो अगर mushroom को है कि आप लाइए फ्रेश फ्रेश तभी बनाइए, तब ये ऊपर से ब्लैक नहीं होती है, ब्राउन नहीं होती है, नहीं तो ये थोड़ी सी काली पड़ जाती है। तो मैंने mushroom को दो से तीन टुकड़ों में कट कर लिया है, मैंने बड़े बड़े पीसेस में ही कट किया है। और mushroom में हम डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। साथ में मैंने एक छोटा चम्मच इसमें सब्जी मसाला ऐड किया है और एक छोटा ही चम्मच मैंने यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया है। और मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच दही लिया है, जिसे मैंने छन्नी पर रखकर छान लिया था। एक्सेस इसमें जो जो पानी था वो निकाल लिया था। ये आप हंग कर्ड भी बोल सकते हैं। और ये गाढ़ी हमें दही चाहिए, इसलिए मैंने छन्नी पर निकाल लिया था कि ताकि ये पानी निकल सके। ये अच्छे खासे गाढ़ी है तो बस इसे हम मिक्स कर देंगे और ढककर इसे छोड़ देंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च और दो टमाटर और थोड़ा सा लहसुन और अदरक। तो एक चॉपर लेंगे और चॉपर में हम प्याज को कट करके डाल दे रहे हैं। आप चाहें तो हाथों से भी बारीक इसे कट कर सकते हैं, पर इस तरह मैं चॉपर में डाल दे रही हूँ। चॉपर में ये बारीक हो जाएगी। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसे एक दो बार चला लीजिएगा तो ये बारीक हो जाएगी। एक इंच अदरक का टुकड़ा, सात से आठ लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च। इन सभी को हम बारीक चॉप कर लेंगे। अगर आप चाहें तो हाथों से भी बारीक चॉप कर सकते हैं। तो बस हमने इसे चॉप कर लिया है। ये हमारा मसाला तैयार हो गया है प्याज का। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे ग्राइंड नहीं करना है, बस इसे हमें दरदरा सा चाहिए। तो मैंने इस तरह से दरदरा प्याज को कर लिया है चॉप। गैस पर हम एक कुकर रखेंगे और कुकर गैस को ऑन कर लेंगे और हम इसमें ऑयल डाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच के करीब मैंने ऑयल डाला है। जब तेल हल्का गर्म हो जाए तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, दो तेज पत्ते और साथ में हम कुछ खड़े गरम मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने एक बड़ी इलायची डाला है, साथ में मैंने यहाँ पर दो छोटे से टुकड़े मैंने दालचीनी के डाले हैं, दो मैंने छोटी इलायची डाला है, साथ में चार से पाँच मैंने काली मिर्च डाला है। और जो हमने प्याज लिया था ना जो चॉप किया था बारीक, उसे हम इस कुकर में हम डाल लेते हैं। और प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए और ये हल्का गोल्डन कलर ना आ जाए। तो हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून कर पका लेते हैं। जब तक प्याज हमारा भून रहा है तब तक आगे की मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिया है जिसे भी मैं बारीक कट कर लूँगी। आप चाहें तो इसका प्यूरी भी बना सकते हैं, पर इस तरह से भी जब आप काट कर डालिएगा ना तो ये घुल जाएगी, जो सब्जी है उसमें मिल जाएगी। तो ये प्याज भी आप देख सकते हैं गोल्डन कलर आ गया है, प्याज भी अच्छे से हमारा भुन गया है। तो इस स्टेज पर हम डाल देंगे टमाटर। तो दोनों टमाटर को हम कुकर में डाल लेते हैं और टमाटर के साथ ही हम कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, मैंने तीखा वाला लिया। आप कलर के लिए यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ख़त्म हो गया था तो मैंने नहीं डाला है। और साथ में मैंने नमक स्वाद के अनुसार डाल लिया है और इसे हम छः से सात मिनट के लिए लगभग लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, जब तक हमारा टमाटर जो है वो अच्छे से गल ना जाए और अच्छे से ये सॉफ्ट ना हो जाए। आप देख सकते हैं टमाटर जो है वो अच्छे से मिल गया है प्याज के साथ और अच्छे से ये गल चुका है। तो बस हम इस स्टेज पर हम डाल लेंगे mushroom. तो यहाँ पर जो हमने mushroom रखा था आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ये पानी नहीं छोड़ा है, क्योंकि हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया था और जो दही था ना बहुत अच्छे से पानी निकला हुआ था। तो इन सभी mushroom को हम डाल लेते हैं कुकर में और इसे हम कुछ मिनट्स के लिए पका लेते हैं। कम से कम हम दो से तीन मिनट के लिए इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। तो आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट के बाद हल्का हल्का सा जो mushroom है वो पानी रिलीज़ कर रहा है। और साथ में जो हमने दही डाला था तो दही से भी हल्का सा पानी निकल रहा है। तो इसे अच्छे से हम भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। तो मैंने इसमें करीबन आधा कप के करीब मैंने पानी डाला है। हम, मुझे इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, इसलिए मैंने आधा कप ही पानी इस्तेमाल किया है। और बस कुकर की लीड को हम लगा देंगे और इसे एक विसल आने तक पका लेंगे। जब तक mushroom पक रहा है तब तक हम इधर रोटियां भी बना लेते हैं। तो मैंने इसके लिए, इसके साथ खाने के लिए प्लेन रोटी बनाई है। आप चाहें तो कोई भी स्पेशल रोटी बना सकते हैं, नान बना सकते हैं, कुलचे बना सकते हैं, उसके साथ भी ये बहुत अच्छा लगेगा। पर मैं आज इसे प्लेन ही रोटी बना रही हूँ। आप चाहें तो अपने हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी ये झटपट mushroom की सब्ज़ी बनाकर दे सकते हैं। और इसके साथ हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट सी सैलेड की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने एक प्याज लिया था जिसे लंबे लंबे लच्छे में कट कर लिया है। थोड़ा सा मैंने कैबेज लिया है और ये मैंने थोड़ा सा गाजर लिया है जिसे भी लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। और इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो मैंने आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, तीखा आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, नमक स्वाद के अनुसार, और आधा हम नींबू का रस लेंगे। और साथ में मैंने थोड़ा सा बारीक कट किया हुआ धनिया पत्ता और इसे बाइंड करने के लिए और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है मेयोनीज़। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा सैलेड बनकर तैयार है। इसे आप एक बार खाइएगा फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट ये लगता है। एक बार आप इस सैलेड को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मेयोनीज़ डालने से थोड़ा सा अनहेल्दी हो जाता है, पर कभी-कभार एक आध बार आप इस सैलेड को बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस इधर जो हमारा कुकर है, कुकर की गैस भी निकल गई है, सीटी विसल निकल गई है। तो बस मैंने कुकर की लीड को निकाल लिया है और आप देख सकते हैं सब्जी का टेक्सचर कितना अच्छा आया है। और इसे मैंने थोड़ा सा और इसे अगर चाहें तो आप इसे सुखा सकते हैं, पर ये जो सब्जी है वो बनकर तैयार है। तो बस मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा बारीक कट किया हुआ धनिया पत्ता और साथ में मैंने एक चौथाई के चम्मच गरम मसाला इसमें ऐड किया है। इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे। ये हमारा बहुत ही टेस्टी mushroom मसाले की सब्ज़ी तैयार है, वो भी एक ही विसल में बनकर तैयार हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा।
ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।